Welcome to pharmacy expert YouTube channel. आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे मैन्युफैक्चरर क्या होता है, Wholesaler क्या होता है, Retailer क्या होता है, कंज्यूमर क्या होते हैं और कस्टमर क्या होते हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, इस छोटी छोटी डिफरेंस को आप समझ लेंगे तो आपके बहुत काम आएगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। manufacturing, कोई भी थर्ड पार्टी या फिर मल्टीनेशनल फार्मा कंपनी प्रोडक्ट को बनाती है और जिस प्रोडक्ट को बनाती है उसको manufacturing कहते हैं। अब हम बात करते हैं Wholesaler. Wholesaler का काम होता है कि जिस भी फार्मा कंपनी में फार्मा प्रोडक्ट बन रही हो वहाँ से लार्ज और बल्क अमाउंट में लार्ज और बल्क अमाउंट में प्रोडक्ट को लेना और वो आगे सप्लाई करना, चाहे तो वो कंज्यूमर को या फिर कस्टमर को माल सप्लाई कर सकता है, लेकिन वो Retailer को करता है। अब Retailer का काम क्या होता है कि वो Wholesaler से सामान लेता है और वो आगे कंज्यूमर और कस्टमर को अपना माल बेचता है। अब आपके दिमाग में आ रही होगी ये कंज्यूमर और कस्टमर क्या होते हैं। कंज्यूमर की हम बात करें तो कंज्यूमर वो होते हैं जिनको प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट यूज़ करते हैं उनको कंज्यूमर कहते हैं, और कस्टमर वो होते हैं जो प्रोडक्ट को बाई करते हैं। तो अब आपको पता लग गया कंज्यूमर क्या होते हैं, कस्टमर क्या होते हैं। लेकिन जो Retailer वाले होते हैं वो जो अपना सारा प्रोडक्ट होते हैं वो थोड़ा कॉस्टली बेचते हैं। कॉस्टली इसलिए बेचते हैं कि Retailer वो एक्स्ट्रा सर्विस देते हैं। कहने का मतलब आपको प्रोडक्ट की एडवांटेज भी बताएंगे और आपको सेल्फ सर्विस भी देंगे। कहने का मतलब है आपको डिलीवरी चार्जेस ये सारा कुछ खुद ही करेंगे। इसलिए Retailer होते हैं वो आपसे थोड़ा सामान प्रोडक्ट जो होंगे वो कॉस्टली बेचेगा आपको। और Wholesaler की बात करें तो Wholesaler में अगर आप कोई भी सामान लेते हैं फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट तो आपको थोड़े सस्ते में मिल जाए, क्योंकि आप वहाँ एक दो सामान नहीं उठा रहे, पूरी बल्कि एक लार्ज और बल्क क्वांटिटी उठा रहे हैं, इसलिए Wholesaler में आपका थोड़ा फ़ायदा हो जाता है और Retailer में कॉस्टली आता है। सो गाइस, अब आपको पता लग गया होगा manufacturing क्या होती है, Wholesaler क्या होती है, Retailer क्या होता है, कंज्यूमर क्या होता है और कस्टमर क्या होता है। तो बेसिकली अब हम बात करें तो manufacturing वो होती है जहाँ सामान बनता है, फिर manufacturing से सामान आगे ट्रांसफ़र कौन लेता कौन है, Wholesaler लेता है। Wholesaler फिर वो डायरेक्ट बेचता है, Wholesaler से फिर सामान लेता है Retailer, Retailer फिर आगे कंज्यूमर, कस्टमर।
तो इस तरह फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट की मार्केटिंग होती है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा।